नमस्कार, स्वागत है आपका स्टार्ट Investment में। दोस्तों, आप लोगों को पता है अर्निंग का सीज़न जो है शुरू हो चुका है और Q3 की अर्निंग जो है यहाँ पे कंपनियाँ डिक्लेयर करने लग गई हैं। उनमें सबसे पहली कंपनी है जिसने कि जो है अर्निंग डिक्लेयर की है टीसीएस। अब टीसीएस की अर्निंग बताने से पहले मैं आज आप लोगों को ये अपडेट दे दूँ, टीसीएस का शेयर जो है ज़बरदस्त ऊपर भागा, साथ ही साथ पूरा का पूरा सेंसेक्स जो है लगभग साढ़े आठ सौ पॉइंट ऊपर आज गया है। नॉर्थवर्ड मूवमेंट इसने दिखाया है। ऐसा दोस्तों पॉजिटिव ग्लोबल क्यूज़ की वजह से हुआ है। आईटी इंडस्ट्री में काफ़ी अच्छी खासी उछाल देखने के लिए मिली और मेटल इंडस्ट्री में अच्छी खासी उछाल देखने के लिए मिली है। अब टीसीएस के जो आंकड़े हैं वो बताने से पहले मैं आप लोगों को एक चीज़ ज़रूर कहना चाहूँगा कि अगर अभी तक आप लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। टीसीएस के जो SHAREHOLDER हैं उनको यहाँ पे LOTTERY लग चुकी है, बहुत ही ज़बरदस्त बेनिफिट यहाँ पे होने वाला है। 75 रुपीज़ का इन्होंने इंटरिम dividend डिक्लेयर कर दिया है, जिसमें से कि एक स्पेशल dividend भी है। स्पेशल dividend कितना है वो भी मैं आप लोगों को बताऊंगा। रिकॉर्ड डेट इसके लिए फिक्स की गई है 17 जनवरी। जी हाँ दोस्तों, 17 जनवरी। तो एक्स डेट हो जाएगी 16 जनवरी और आप लोगों को बाय कब करना होगा, 15 जनवरी या उससे पहले एटलीस्ट आप लोगों को शेयर को बाय कर लेना चाहिए। आज जो है टीसीएस का शेयर पहले ही भाग चुका है। जिस तरह से इसके आंकड़े आए हैं, एक्सपेक्टेशन के हिसाब से आंकड़े इसके अच्छे इतने आए नहीं हैं, यानी कि मार्केट के एक्सपेक्टेशन जो है डिसअपॉइंटमेंट में यहाँ कल बदलती हुई दिखाई दे सकती हैं और टीसीएस जो है धड़ाम से गिरते हुए दिखाई दे सकता है। ये चीज़ आप लोगों को फोकस में रखनी चाहिए। लेकिन क्या टीसीएस को केवल इस, आ, केवल यही सोच के कि इसके आंकड़े अच्छे नहीं आए हैं बेच देना चाहिए? मैं कहता हूँ नहीं। अगर ये गिरता है तो आप लोग इसको बाय कीजिए लंबे समय के लिए। जी हाँ दोस्तों, लंबे समय के लिए बाय कीजिए, क्योंकि टीसीएस जैसी कंपनियां ही आप लोगों को पैसा बना के देती हैं। हर 4 से 5 साल में ये आपका पैसा डबल कर सकती हैं। इस तरह की ये कंपनियां हैं और इनका dividend यील्ड भी बहुत अच्छा है। 12 लाख करोड़ रुपए से ज़्यादा का मार्केट कैपिटलाइजेशन है। इंडिया की नंबर 1 कंपनी है सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री में। आज इसके आंकड़े आए हैं। आंकड़े आने से पहले मैं बता दूं कि ये कंपनी 2022 में 45 रुपये का dividend अभी तक पे कर चुकी है। सोच लीजिए, 22 रुपये का dividend दिया कंपनी ने, 8 रुपये, 8 रुपये और 7 रुपये, तो टोटल करेंगे तो ऑलमोस्ट 45 रुपीज़ का ये हो जाएगा। तो 45 रुपये का dividend एक साल में देना कोई छोटी मोटी बात नहीं है। इसी तरह से 2021 में भी कंपनी ने बहुत ही अच्छा dividend दिया था।
उससे पहले दोस्तों मैं आपको एक चीज़ कहना चाहूँगा कि अगर आपको एक ऐसा डीमैट अकाउंट चाहिए जहाँ पे कि आप लोगों के जो अकाउंट मेंटेनेंस है कुछ भी चार्ज ना लगे, उसके लिए अपस्टॉक का लिंक दिया गया है। इंट्राडे के लिए ट्वेंटी रुपीज़ पर ऑर्डर चार्ज किए जाते हैं यहाँ पे अपस्टॉक के अंदर। साथ ही साथ अगर आपको एक ऐसा डीमैट अकाउंट चाहिए जहाँ पे कि डीमैट अकाउंट ओपन करके आपके कोई भी चार्जेस ना लगें, तो Angel One का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। साथ ही साथ डिलीवरी बेस्ड ट्रांजैक्शन के लिए यहाँ पे कोई भी चार्जेस नहीं लिए जाते हैं। और एक ऐसा डीमैट अकाउंट जहाँ पे जाके आप सभी जगह Investment कर पाएँ, इंडिया का ऑलमोस्ट नंबर वन ब्रोकर Zerodha का लिंक भी दोस्तों डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। इन्वेस्ट इन एवरीथिंग, Investment सीखें, इन्वेस्ट करें और अपना फ्यूचर जो है सिक्योर करें। डीमैट अकाउंट खोलने के लिए डिस्क्रिप्शन में तीन लिंक दिए गए हैं, तीनों पे क्लिक करें, अकाउंट ओपन करें और एंजॉय करें तीनों की सर्विसेज। तो टीसीएस ने दोस्तों आज आंकड़े जो दिखाए हैं बहुत ही अच्छे तो मैं नहीं कहूँगा, क्योंकि जितना एक्सपेक्ट किया जा रहा था, एनालिस्ट जो एक्सपेक्ट कर रहे थे लगभग इस क्वार्टर का जो प्रॉफिट है कंपनी का ग्यारह हज़ार ग्यारह हज़ार छियालीस करोड़ रुपए के लगभग ये रहने वाला था, जो कि एक्सपेक्ट जो है किया जा रहा था। लेकिन ये हुआ कितना है, दस हज़ार आठ सौ छियालीस करोड़, यानी कि लगभग यहाँ पे ये मान लीजिए मैं कहूँगा जो एक्सपेक्टेशन थी उससे थोड़ा सा कम यहाँ पे ये प्रॉफिट कंपनी को हुआ है Q3 में। अब हो क्या सकता है, इसका असर सीधे सीधे शेयर प्राइस पे देखने के लिए मिल सकता है आप लोगों को कल जब Market खुले, और साथ ही साथ IT industry के जो दूसरे शेयर हैं उस पे भी इसका असर पड़ेगा। आज की डेट में बहुत सारे शेयर्स जैसे Wipro है, Infosys है, जो है जो HCL Tech हैं, बहुत सारी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी सॉफ्टवेयर Stocks हैं, उनमें तेज़ी देखने के लिए मिली थी। लेकिन अगर कल टीसीएस में यहाँ पे गिरावट देखने के लिए मिली तो पूरी IT industry आपको गिरावट में देखने के लिए मिल सकती है। इंटरिम dividend की अगर बात की जाए तो टोटल जो है एक स्पेशल dividend सिक्सटी सेवन रुपीज़ का कंपनी दे रही है और टोटल मिला के सेवेंटी फाइव रुपीज़ का ये dividend हो जाएगा। तो ये मान लीजिए यहाँ पे सोलह रुपये का तो यहाँ पे लगभग देख लीजिए पिचहत्तर रुपये का dividend कंपनी दे रही है, जिसमें से कि सिक्सटी सेवन रुपीज़ का dividend जो है क्या है, स्पेशल dividend और आठ रुपये का इंटरिम dividend है। दोनों के लिए रिकॉर्ड डेट सेम है, सत्रह जनवरी, सोलह जनवरी एक्स डेट और पंद्रह जनवरी को आपको एटलीस्ट बाय करना होगा। अगर सेम मतलब ये देखा जाए कि पिछले साल सेम क्वार्टर में कितना अर्निंग हुआ था कंपनी को, तो नौ हज़ार आठ सौ छः करोड़ हुआ था। वहाँ से तो लगभग ग्यारह प्रतिशत का उछाल इस प्रॉफिट में देखने के लिए मिला है। और लास्ट क्वार्टर में से भी कंपनी ने अच्छा किया, लगभग चार परसेंटेज ऊपर वहाँ पे अर्निंग दिखाई है। दस हज़ार चार सौ इकतीस करोड़ की थी पिछले क्वार्टर में। तो कंपनी ने quarter on quarter and year on year दोनों जगह अच्छा काम किया है, लेकिन एक्सपेक्टेशंस थोड़ी हाई थी, उसमें थोड़ा सा डिसअपॉइंट किया है कंपनी ने। अब आगे के लिए मैं कहूँगा टीसीएस अगर गिरता है तो बाई कीजिए, एक्युमुलेट कीजिए लंबे टाइम के लिए। साथ ही साथ दोस्तों Wipro के ऊपर भी नज़र रखिए। अब तीन या दो या तीन दिन बाद I think Wipro के रिजल्ट्स भी आने वाले हैं, यहाँ पे भी आप लोगों को फोकस करने की ज़रूरत है। Infosys जो कि आज की डेट में काफ़ी अच्छा भागा था दोस्तों, चौदह सौ पचासी रुपये के करीब ये गया है आज। इसके भी रिजल्ट्स I think 12 जनवरी को आने वाले हैं, यहाँ पे भी ध्यान रखना चाहिए। HCL TECH के भी रिजल्ट जो हैं आने वाले हैं सेम डेट में। तो इन IT stocks के ऊपर आप लोगों को फोकस करना चाहिए। गिरावट होती है तो एक अपॉर्चुनिटी समझ के Long Term के लिए जो है इनमें Investment किया जाना चाहिए। तो आज के इस वीडियो में दोस्तों इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।